हेलो बच्चों, चलिए refraction के फर्स्ट लेक्चर में हमने Refractive Index समझा। क्या था वो Refractive Index? The relative change in some property of light when light goes from one medium to another medium is called Refractive Index. आप चाहें तो Refractive Index की डेफिनेशन स्नेल्स लॉ से भी दे सकते हैं कि the ratio between sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is called Refractive Index. तो Refractive Index हमने समझा, refraction भी हमने समझा था, और अब बात करेंगे types of Refractive Index. हम यहाँ पे बात करने वाले हैं types of, types of Refractive Index. और जैसा कि हम आपको बता चुके थे, इसे हम कहाँ से डिनोट करते हैं? म्यू से डिनोट करते हैं। तो Refractive Index बच्चों, हमें मालूम है कि लाइट जब इंटर होती है एक medium से दूसरे medium तक, उसकी प्रॉपर्टी में जितना रिलेटिव चेंज होता है, यानी फर्स्ट medium की प्रॉपर्टीज अपान सेकंड medium की प्रॉपर्टी। हाँ यार, Refractive Index के लिए एक बात और लिख लेना, यहां पे हम लिख सकते हैं first medium properties, first medium और नीचे क्या लिखेंगे हम? सेकंड medium. ये क्या लिख रहे हैं हम? हम यहाँ पे बात कर रहे हैं properties, properties of first medium upon properties of second medium. ये भी तो Refractive Index ही होता है, ये ही होता है। तो अब इसके टाइप्स कितने होंगे हम उनकी बात यहां पे कर लेते हैं। तो पहला जो टाइप है उसे बोलते हैं हम absolute Refractive Index. Absolute Refractive Index एक एब्सोल्यूट होता है और दूसरा हमारा सेकंड वाला जो होता है वो होता है Relative Refractive Index, इन दोनों के बारे में पूरी जानकारी लेना है हमें। Absolute Refractive Index कब होगा? बच्चों, Refractive Index pair of medium पे डिपेंड करता है। एक medium वो होता है जिसमें लाइट ट्रेवल करती है और दूसरा medium वो होता है जिसमें लाइट इंटर करती है। तो Absolute Refractive Index में मतलब जो pair of medium होते हैं, जो क्या होते हैं, pair of medium, pair of medium में एनी वन medium air होता है। तो क्या बोलेंगे, एनी वन medium, कोई भी एक medium एयर और vacuum, any one medium air और वैक्यूम होता है। When light rays travel from air to any medium, when light rays travel from any medium to air, मतलब दो बातें लिख सकते हैं यहां पे हम। यहां पे फर्स्ट बात क्या लिख सकते हैं, when light rays, light rays goes air और vacuum, air और vacuum to any medium. एक बात तो ये हो गई हमारी। और सेकंड बात इसकी क्या होती है, ये एयर से medium में जाए या medium से एयर में आए। तो हम दूसरी बात लिख सकते हैं, वो भी यही बोल सकते हैं, when light rays enters, enter from any medium, from any medium to air और वैक्यूम, और वैक्यूम। मतलब सीधी सी साधी सी सिंपल सी बात यह है बच्चों कि pair of medium में से एक medium air या वैक्यूम हो तो उसे हम Absolute Refractive Index बोलते हैं और इसे हम केवल म्यू से डिनोट करते हैं। उनने बोला कि Refractive Index of glass is 1.5, तो मतलब एयर के रिस्पेक्ट में 1.5 है, अकेले का Refractive Index होता ही नहीं है क्योंकि ये तो एक रिलेटिव प्रॉपर्टी है, तो अकेले medium का Refractive Index नहीं होता। यदि उन्होंने बोला है कि Refractive Index of glass is 1.5, यदि उन्होंने बोला Refractive Index ऐसे लिख रहे हैं ऑफ ग्लास, is 1.5। Refractive index of glass is 1.5। यार यूनिट नहीं लिखी, 1.5 क्या? तो एक बात ध्यान से सुनिए और ये अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए कि Refractive Index की कोई यूनिट नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? देखो म्यू इज इक्वल टू क्या होता है, sine I upon sine R. Sine I की एंगल की यदि हम बात करते हैं तो रेडियन, एंगल रेडियन, रेडियन से रेडियन कैंसिल हो गया। Mu is equal to V one upon V two, ये metre per second upon metre per second, इससे ये कैंसिल हो गई। ऐसे ही mu is equal to lambda one upon lambda two, इसकी यूनिट भी मीटर, इसकी भी मिनट, कैंसिल। तो बच्चों Refractive Index is a pure ratio. Pure ratio पता है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर बोथ दोनों सेम यूनिट रखते हो तो उसे प्योर रेशो कहते हैं। हाँ, तो ये भी सेम यूनिट, ये भी सेम यूनिट, ये तीन तरह से हम इसे डिफाइन करते हैं। तो हम क्या लिखेंगे कि Refractive Index is a pure ratio, pure ratio. So, so no any unit of, unit of Refractive Index. तो Refractive Index की कोई यूनिट नहीं होती है, गुने में बताता है, टाइम्स में बताता है, तो इसकी कोई यूनिट नहीं होती, तो यूनिट लेस क्वांटिटी है। 11 के रिस्पेक्ट में बोले तो डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, जिसकी यूनिट नहीं होती उसे डायमेंशन लेस बोलते हैं। तो ये डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, यूनिट लेस क्वांटिटी है, इसकी कोई यूनिट नहीं होती। इसे आप नोट कर सकते हो और कर भी लिया होगा, हमें मालूम है यार आप बहुत फास्ट हैं। हाँ बच्चे बहुत फास्ट होते हैं। तो यहाँ पे Refractive Index of glass is 1.5 है, मींस इसका मतलब क्या है, means A mu G is equal to 1.5। Air के रिस्पेक्ट में 1.5 है, वैक्यूम के रिस्पेक्ट में 1.5 है। तो यदि Refractive Index of glass is 1.5 लिखा है तो आप समझ जाना कि एयर या वैक्यूम के रिस्पेक्ट में इसका Refractive Index 1.5 है।
अब देखिए तो फैक्ट है यार, एब्सोल्यूट Refractive Index का मतलब आप समझ चुके हैं और बहुत अच्छे से समझ चुके हैं कि पेयर ऑफ medium, क्योंकि Refractive Index पेयर पे डिपेंड करता है, पेयर पे ही तो करता है यार, एक medium से दूसरे medium में लाइट इंटर होगी तो ही तो Refractive Index आएगा, क्योंकि property of first medium to the property of second medium, इनका रेशो होता है Refractive Index। Sir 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 थोड़ा स्लो। तो अब हम बात करने वाले हैं Relative Refractive Index। यहां पे हमने क्या लिखा था, pair of medium any one medium air और वैक्यूम। पेयर ऑफ medium में any one medium air और वैक्यूम होगा। यहां पे जो पेयर ऑफ medium होंगे ना, पेयर्स, पेयर लिखे ना, पेयर, पेयर ऑफ medium, जो medium का पेयर होगा ना, तो उसमें से कोई भी एयर और वैक्यूम नहीं होगा। पेयर ऑफ medium कैसा होगा, one medium and other medium. समझना हम क्या बोल रहे हैं, बिल्कुल समझना। One medium and other medium but other than air और vacuum, other than air और वैक्यूम, मतलब ये यू डबल होगा, वैक्यूम। मतलब ऐसे पेयर होंगे जिसमें एक medium एयर और वैक्यूम नहीं होगा। तो लाइट इंटर होगी क्या, लाइट गोज कहां होगी, light goes from one medium to other medium, और इनमें से no any one can be air, कोई भी एयर नहीं हो सकता। मतलब यहाँ पे जो medium है ना, जो medium है वो other than, other than air और वैक्यूम, इसमें से एक भी medium वैक्यूम, एक भी medium एयर और वैक्यूम नहीं होगा। तो इसे लिखते कैसे हैं बच्चों, इसे लिखते हैं वन म्यू टू, मतलब ये फर्स्ट medium, ये सेकंड medium. हम एक एग्जांपल दे सकते हैं डब्ल्यू म्यू जी और G mu A. Water to glass, glass ये गलत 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 है, ये ग्लास टू वाटर, एयर हो गया तो एब्सोल्यूट हो जाएगा।
तो गलती की थी, आप मत करना। ये वाटर ग्लास टू वाटर, ये वाटर टू ग्लास, ये होता है Relative Refractive Index. तो absolute Refractive Index means what? Pair of medium में से एनी वन medium एयर होगा या वैक्यूम होगा। और ab-, और Relative Refractive Index means what? Yes yes, जो पेयर ऑफ medium होंगे उनमें से कोई भी medium एयर नहीं होगा, एक medium से दूसरे medium में वो इंटर करता है, तो हम उसे कहते हैं Relative Refractive Index। हमेशा ऐसे लिखते हैं बच्चों, ये फर्स्ट medium में जिसमें लाइट ट्रेवल कर रही थी, यानी यहाँ वाटर में चल रही थी और वाटर से इंटर कहाँ हुई है? ग्लास में, वाटर से इंटर ग्लास में। और यहाँ कहाँ चल रही थी? ग्लास में चल रही थी और ग्लास से इंटर हुई है वाटर में। इसे साफ कर दें थोड़ा सा, ग्लास से इंटर हुई है वाटर में। तो जो पहले लिखा होता है उसमें ट्रेवल कर रही होती है, जो बाद में लिखा होता है उसमें वो इंटर करती है। आपको हमारी बात समझ में निश्चित ही आ रही होंगी, ये हमें पता है क्योंकि आप समझदार हैं। हो तो हो यार, क्या बात करें इसमें। तो Refractive Index केवल दो तरह के होते हैं, एक absolute Refractive Index and Relative Refractive Index। अब हम यहां पे एक बात और करेंगे, एक बात और करेंगे और एक बात पे गौर करेंगे। गौर को English में इंटेंशन कहते हैं कि फैक्टर अफेक्टिंग Refractive Index, कौन-कौन से फैक्टर हैं जो Refractive Index को अफेक्टेड करते हैं। हम बात करने वाले हैं कि रिफ्लेक्टिव, हमारे Refractive Index को कौन-कौन अफेक्टेड करता है। यार हमारा Refractive Index है तो हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, फैक्टर्स अफेक्टिंग, अफेक्टिंग Refractive Index, और इसे अब अपन म्यू लिखा करेंगे कि Refractive Index को कौन-कौन से फैक्टर हैं जो अफेक्टेड करते हैं। तो नंबर फर्स्ट, नंबर फर्स्ट है pair of medium. Pair of medium, जो medium का पेयर होता है नंबर फर्स्ट वो है। देखो बच्चों, यहां पे एयर टू ग्लास जा रहा है, हम यहां पे फिर से ये कर देते हैं पेयर ऑफ medium. यदि वो कहां जा रहा है, एयर टू ग्लास, इसका मतलब है एयर टू ग्लास।
और यदि वो एयर टू वाटर जा रहा है तो इसका Refractive Index 1.5 होता है, इसका Refractive Index 1.33 होता है। मतलब एयर और वाटर में ऑप्टिकल डेंसिटी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, इसलिए Refractive Index ज़्यादा होगा। More difference in optical density, इसे डेंसिटी भी समझ सकते हो ना यार, कोई हर्ज नहीं है, परंतु ऑप्टिकल वर्ड बोल देना तो आपको अपने टीचर इंटेलिजेंट समझेंगे कि यार बच्चा इंटेलिजेंट है, ऑप्टिकल डेंसिटी बोल रहा है। तो मतलब सीधी सीधी सी बात है, हम क्या बोलेंगे, more difference in optical density, more difference in optical density, more Refractive Index, more Refractive Index. मतलब एयर टू ग्लास में ज्यादा डिफरेंस था तो ज्यादा Refractive Index था, एयर टू वाटर में थोड़ा कम डिफरेंस है। समझ में आता, वाटर को टच करेंगे तो अंदर हाथ चला जाएगा, ग्लास सॉलिड है तो ग्लास की ऑप्टिकल डेंसिटी ज्यादा होती। ऑप्टिकल डेंसिटी की बात कर देते हैं कि एयर से ज्यादा होती है वाटर की, वाटर से ज्यादा होती है ग्लास की, और सबसे ज्यादा होती है डायमंड की। डायमंड तो अपने अंदर एंटर ही नहीं होने देता, तो क्यों बात करें जो हमारी चीज में पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहा है उसके बारे में हम क्यों बात करें, नहीं करेंगे बात हम उसके बारे में, तो बात उसकी करेंगे जो हमें अफेक्टेड करते हैं। तो देखिए बच्चों, अब हमारा पहला, दूसरी बात और कर लें, ये होता है कलर ऑफ लाइट। ये बात थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्या है ये बात? यस, डिफरेंट कलर के लिए डिफरेंट Refractive Index होता है। हमारे पास कितने कलर थे? V I B G Y O R, ये सेवन कलर थे हमारे पास। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red, ये सेवन कलर थे। सबसे ज्यादा Refractive Index बच्चों होता है वायलेट कलर का, फिर इससे कम जो होता है वो इंडिगो का होता है, इससे कम ब्लू का होता है, म्यू बी लिख दें, और ऐसे कम होते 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 सबसे कम Refractive Index रेड कलर का होता है। तो डिफरेंट कलर के different Refractive Index different different होते हैं।
अब ये दो फैक्टर थे जो Refractive Index को, क्या बोला हमने, Refractive Index बोला ना बंधु, हमें पता आपने Refractive Index ही समझा है क्योंकि आप समझदार हो। तो अब यहां पे लाइट की एक और कुछ प्रॉपर्टी की बात करते हैं, और वो प्रॉपर्टी है प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। हम बात करने वाले हैं यहाँ पे जो लाइट की प्रॉपर्टी है वो प्रॉपर्टी है प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, principle of reversibility, principle of reversibility. ये रिवर्सिबिलिटी का प्रिंसिपल क्या होता है, पहले हम एक डेफिनेशन की बात कर लें। Light follows the same path. हम क्या बोलेंगे, light follows the, follows the same path if the direction, direction of the table of light क्या हो जाए, is reversed, is reverse, उसका पाथ बदल जाए। वो जब किसी मीडियम में इंटर होती है और जब उस मीडियम से वापस फिर पहले मीडियम में आएगी तो लाइट की प्रॉपर्टी में जितना चेंज हुआ था वो सब चेंज खत्म हो जाएगा। मतलब, मतलब क्या है, एक बात समझिए, समझ में कम आया मुझे पता है, समझिए। जब लाइट क्या करेगी, लाइट जब वाटर में इंटर होगी तो उसकी प्रॉपर्टी चेंज होगी, पाथ चेंज होगा, स्पीड चेंज होगी, वेवलेंथ चेंज होगी। परंतु जब वाटर से वापस लौट के आ जाए एयर में तो जितना चेंज हुआ था वो सब चेंज खत्म हो जाएगा। यानी ऐसा नहीं होगा कि वाटर में जाके लाइट गीली होके निकलेगी, ऐसा नहीं होगा। जो प्रॉपर्टी एयर में पहले थी, जब वाटर से एयर में आएगा वही के वही प्रॉपर्टी फिर हो जाएंगी। देखो जरा मैथमेटिकली देखते हैं हम, यहाँ पे हमारे पास क्या है, यहाँ पे एक ग्लास रखा हुआ है, ये ग्लास, यहाँ पे ग्लास है, और जब लाइट यहाँ से इधर आई और यहाँ पे नॉर्मल ड्रा किया, ये वाला एंगल आई है और ये बेंड टूवर्ड नॉर्मल, ये वाला एंगल आर है। यहाँ पे क्या हो रहा है, इस ग्लास स्लैब में जब जा रही है तो हम क्या लिखेंगे, ए म्यू जी। ए म्यू जी का मतलब फिर से बता दूं, कितनी बार बताना पड़ेगा, कोई बात नहीं। एयर टू ग्लास जा रही है, लाइट कहाँ जा रही है, एयर टू ग्लास। तो angle of incidence I, angle of refraction R, तो ये हो जाएगा sine I upon sine R, A mu G, air to glass. अब हम क्या करें, यहाँ पे एक प्लेन मिरर रख दें ऐसा, ये बिल्कुल नॉर्मली इस पे इंसिडेंस हो, तो इसी पाथ पे लाइट वापस भी चली जाएगी, तो ये ही पाथ फॉलो करेगी लाइट। यस, जब यहाँ पे हम ग्लास रख देंगे ना तो ये लाइट ऐसी आके ऐसे जाके ऐसी ही जाएगी, उसका पाथ चेंज नहीं होगा। अब हम बात कर लें यहाँ पे कि यदि हम ग्लास टू एयर कर रहे हैं, glass to air G mu A, देखो यहाँ से चल रही है, यहाँ से चल रही है, तो ये आर जो है ना एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। फर्स्ट मीडियम का जो एंगल होता है वो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, ये बात आपको पता है। तो ये साइन आर ऊपर हो जाएगा, साइन आर ऊपर हो जाएगा और साइन आई नीचे हो जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ये क्वेश्चन नंबर सेकंड है। एयर टू ग्लास जा रही थी तो ये, ग्लास टू एयर जा रही थी तो ये, और बच्चों हम इंटू कर दें फर्स्ट और सेकंड का, फर्स्ट और सेकंड का मल्टीप्लीकेशन कर दो, तो A mu G into G mu A बराबर ये कितना था, sine I upon sine R into sine R upon sine I, और साइन आई से sine I cancel, sine R से साइन आर कैंसिल, तो हमारे पास क्या बचा, A mu G into G mu A is equal to one. A mu G into G mu A is equal to one, ये वन बचा। तो हम ऐसा कर सकते हैं ना, जी म्यू ए को सामने पहुंचा दें, A mu G is equal to one upon G mu A. मतलब एयर के रिस्पेक्ट में ग्लास का जो Refractive Index होता है वो इनवर्स होता है ग्लास के रिस्पेक्ट में एयर के Refractive Index के। तो बच्चों very important principle of reversibility क्या हुआ, one mu two is equal to one upon two mu A one. एक से दो में जा रहे हैं, जो चेंज आएगा जब दो से एक में आएंगे वो चेंज खत्म हो जाएगा, दोनों एक दूसरे के इनवर्स होते हैं। प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, एयर से ग्लास में जाने में जो जो प्रॉपर्टी चेंज होंगी, जब ग्लास से एयर में आएगा तो वो सब प्रॉपर्टी खत्म हो जाएंगी। और ये ही है हमारी प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। आपको समझ में आई है कि नहीं ये बात? तो ये बात आप याद रखेंगे क्योंकि ये बात ये बात है, यानी इंपॉर्टेंट है। तो प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी की बात आप बहुत अच्छे से समझ गए हैं। अब हम यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे और वो टॉपिक है। तो बच्चों अब हम यहाँ पे जो डिस्कशन करने वाले हैं वो है lateral displacement. चलिए हम समझते हैं कि ये lateral displacement होता क्या है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हमने आपसे बोला है कि एक एक टॉपिक करेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट करेंगे और टेंथ के साथ साथ एनटीएसई भी कवर होगा बच्चों, आपका साइंस ओलंपियाड भी कर सकते हो। हमने यहाँ पे क्या किया, एक ग्लास स्लैब ले ली, ये है ग्लास बच्चों, ये इसकी ए बी सरफेस मान लेते हैं और ये है सी डी सरफेस। और यहाँ पे एक कंडीशन है, वो कंडीशन आपको याद रखना चाहिए कि ए बी सरफेस जो है वो सी डी सरफेस के पैरेलल है, मस्ट पैरेलल होना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे हम देखेंगे लाइट का रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन में ये हमारे पास कोई रेज आई, इसे इंसिडेंट रे बोलते हैं। कलर बदल के हमेशा की तरह यहाँ पे हम नॉर्मल एक बना देते हैं, ये नॉर्मल हो गया, ये वाला एंगल हो गया आई। और जब ये इसमें इंटर होगी ग्लास में, यार ऊपर एयर है ना, पता है ना आपको, तो फैक्ट है बेंड टूवर्ड नॉर्मल। तो ये जाना कहाँ था, इसे जाना था इसे ऐसे, पूरा भेज दो उसे जितनी दूर तक जा सकती है, ये जा रही थी ये। परंतु होगा क्या, ये बेंड टूवर्ड नॉर्मल हो जाएगी, यहां से ये बेंड हो गई, पाथ बदल दिया, ये वाला एंगल आर है, उसने अपना पाथ चेंज किया। क्यों? क्योंकि वो एयर टू ग्लास गई थी। पाथ चेंज होना तो इसकी प्रॉपर्टी है, लाइट की रिफ्रैक्शन है ये। अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे फिर एक नॉर्मल ड्रा करेंगे हम, ये नॉर्मल ड्रा किया। बच्चों एक इंपॉर्टेंट बात ये है, ये भी नॉर्मल है और ये भी नॉर्मल है, ये है ऊपर वाला नॉर्मल, ये है नीचे वाला नॉर्मल, और कोई रेज यहाँ से ऐसी आती है तो ये वाला एंगल और ये वाले एंगल इक्वल होते हैं। यार हम दोनों पैरेलल रेज बना दें, ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा। तो प्यारे बच्चों ये वाला एंगल भी आपका आर ही हो जाएगा, तो हमने आर ही लिख दिया। मैथ्स में बताया है ना कि ये एंगल बराबर होते हैं, थ्योरम व्योरम पढ़ी है। अब देखिए आप यहाँ पे वो क्या हो रहा है, ए बी सरफेस पे वो एयर टू ग्लास जा रही थी और सी डी सरफेस पे वो ग्लास टू एयर आ रही थी। यहां पे क्या हो रहा था, ए बी पे, ए बी पे जा रही है एयर टू ग्लास, और जो सी डी है ना, सी डी पे क्या हो रहा है, सी डी सरफेस पे जो जा रही है वो ग्लास टू एयर जा रही है, और ग्लास डेंसर मीडियम है, ऑप्टिकली डेंस है। जब ग्लास से एयर में जाएगी तो move away from the normal, ये नॉर्मल से दूर हो जाएगी।
ये वाला जो एंगल है ना ई, एंगल ऑफ इमरजेंस होगा। ई को हम क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ इमरजेंस। तो देखिए हम यहाँ पे ई पे लिख देते हैं, ई यहाँ लिख देते हैं ना, ई, ई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? एंगल ऑफ इमरजेंस। बाहर निकलिए ना। अच्छा इमरजेंस क्यों बोलेंगे? क्योंकि एयर से जाके वो एयर में ही वापस आई। देखो एयर में चली, फिर आ गई ग्लास में, ग्लास में मूव किया, इसके बाद फिर एयर में आ गई, तो इसे हम इमरजेंस एंगल बोलते हैं। और बच्चों ये वाली जो रेज है ना, इस रेज को हम बोलते हैं इमरजेंट रे। ये तब बोलेंगे जब जिस मीडियम से वो इंटर हुई है उसी मीडियम में एग्जिट हुई है, यानी एयर से गई थी ग्लास में चलते हुए वापस फिर एयर में आ गई है, तो ये इमरजेंट रे और एंगल ऑफ इमरजेंस हो गया। चलिए ये दो बातें हमें समझ में आई। एक चीज आप लोग मार्क कर चुके होंगे कि इमरजेंट रे और incident ray are parallel to each other. मतलब एयर में वो जिस डायरेक्शन में चल रही थी, तो बाद में जब वो ग्लास से होते हुए एयर में बाहर निकली तो डायरेक्शन चेंज नहीं हुआ, शिफ्ट हुआ है, ये शिफ्टिंग हुई है, ये इतना शिफ्ट हुआ। यार एक एग्जाम्पल बताना चाहिए मुझे आपको। आप एक ग्लास स्लैब लेना और आपकी बुक है ना उसके ऊपर रखना, आपके जो लेटर है ना वो शिफ्ट हो जाएँगे थोड़े से, ये शिफ्टिंग होती है और इस लेटरल शिफ्ट बोलते हैं। और इन दोनों के बीच की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है ना वो lateral displacement होता है। परंतु अभी हम नहीं बोलेंगे यार ये बात, अभी तो जरा हमें देखना पड़ेगा कि यदि ये ई इस आई के बराबर है तो ही तो ये दोनों रेज पैरेलल होंगी। तो पहले हमें प्रूव करना है कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होना चाहिए, क्योंकि इन एंगल इक्वल होंगे तो वो सेम डायरेक्शन में जा रही होंगी। हाँ जी, तो सबसे पहले जरा देखते हैं इसका। यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं और ये हम यहाँ पे ले लें। सबसे पहले हम बात करें ए बी सरफेस पे। ए बी सरफेस पे हो क्या रहा है? ए बी सरफेस का मतलब ये है कि ए म्यू जी, हाँ जी ए म्यू जी करना पड़ेगा ना, ए बी सरफेस पे ए म्यू जी। और अब आप ए म्यू जी से समझ जाते हो ना, ए म्यू जी मतलब एयर टू ग्लास, तो A mu G is equal to कितना हो जाएगा? A mu G is equal to angle of incidence I है और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर है। इसे इक्वेशन नंबर आप फर्स्ट बोल दीजिए। अब सी डी सरफेस पे क्या हो रहा है सोचिए सोचिए।
सीडी सरफेस पे वो ग्लास टू एयर आ रही है। और देखो ना, ये रे यहाँ पे जो है ना वो इंसिडेंट रे बन जाएगी, तो ये इंसिडेंस एंगल आर हो गया और रिफ्रैक्शन एंगल ई हो गया। अब हम बात कर रहे हैं किस पे, सीडी सरफेस पे। और सीडी सरफेस पे बच्चों, प्यारे बच्चों, यहाँ पे हो रहा है वो ग्लास टू एयर आ रही है, इस सरफेस की बात की जा रही है, वहां पे वो ग्लास से एयर में आ रही है। तो यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा G mu A is equal to ये वाला आर एंगल ऑफ इंसिडेंस हो जाएगा ना, क्योंकि ये सीडी सरफेस के लिए ये वाली रेज इंसिडेंट रे हो गई है ना। समझे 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 समझे, कंफ्यूजन तो नहीं है। सीडी सरफेस के लिए ये वाली रेज इंसिडेंट हो गई ना, तो यहां पे हो जाएगा sine R upon sine E. ये इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया। अब थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा है प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी। अब हम यहां पे बात कर लेते हैं by principle, principle of reverse सी, इसे आगे लिखते हैं bility, B I L I T Y, A mu G is equal to one upon G mu A. Equation number तीन हो गया। बच्चों हमारे पास तीन इक्वेशन आ गए, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। हम क्या करने वाले हैं, थर्ड में फर्स्ट और सेकंड से ए म्यू जी और जी म्यू ए की वैल्यू रखने वाले हैं। तो हम यूज कर रहे हैं फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, तीनों को। हम ए म्यू जी की जगह क्या रख दें, ये रख दें। जी म्यू ए की जगह क्या रख दें, sine R upon sine E रख दें। तीनों इक्वेशन का हमने यूज किया है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए म्यू जी की जगह क्या लिखा हमने, sine I upon sine R, और बराबर one upon G mu A है, ये जी म्यू ए की वैल्यू है। तो ये हो जाएगा sine R upon sine E. और हमारे बच्चों को इतना मैथ्स तो आता है, ये साइन ई ऊपर चले जाएंगे, डिनोमिनेटर में है ना, तो ये हो जाएगा sine I upon sine R is equal to sine E upon sine R, और साइन आर से ये साइन आर कैंसिल। तो बच्चों sine I is equal to क्या हो गया, sine I is equal to हो गया है sine E, sine R is equal to sine E. यार दोनों ही साइन है, इसका मतलब है I is equal to E, यानी इमरजेंस एंगल आई के बराबर है। ये भी एंगल और ये भी एंगल सेम है, ये इमरजेंट रे है और ये इंसिडेंट रे है। सीधी जाती तो इधर ही जाती ना, ये पूरी हम ऐसे लिख देते हैं, ये इंसिडेंट रे का पाथ है ये। यदि ग्लास स्लैब नहीं होती वो सीधी उस डायरेक्शन में चली जाती। ये इंसिडेंट रे की बात है यहाँ पे। यदि आई और ई बराबर है, इसका मतलब है emergent ray and incidence ray are parallel to each other. If, if I is equal to E then incident ray, हाँ ये तो बात हमें लिखनी पड़ेगी, incident ray and emergent ray, emergent ray are parallel to each other. बच्चों बच्चों बच्चों, यदि फर्स्ट और लास्ट मीडियम सेम है और दोनों रिफ्रैक्टिंग सरफेस पैरेलल हैं तो angle of incidence always equal to the angle of emergence. ये बात काम की है, लिख सकते हो, कंडीशन है यदि both refracting surface are parallel to each other. Yes yes. और यदि ये दोनों पैरेलल हैं तो इनके बीच की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है ना, यहां से यहां तक एक परपेंडिकुलर डाल दें, इसे अपन बोल देते हैं ओ, इसे बोल देते हैं एल। तो बच्चों ये जो ओ एल है ना, ओ एल, ओ एल को ही हम बोलते हैं lateral displacement. Lateral डिस्प्लेस, आगे यहाँ पे मेंट लिख देते हैं, lateral displacement. डेफिनेशन लिखना है हमें, तो हम क्या बोलेंगे, in this, in this case perpendicular, ये परपेंडिकुलर है, perpendicular distance between incident, incident ray and emergent ray, emergent ray is called lateral displacement. हमारे बच्चों को lateral displacement भी अच्छे से समझ में आ गया है। तो lateral displacement की जब हम बात करते हैं तो perpendicular distance between incident ray and emergent ray is called lateral displacement. और ये क्या है, इसे ओ एल से डिनोट करते हैं और जनरली lateral displacement को एल ही बोल देते हैं।
O L perpendicular distance, पता है ये भी वही होगा, ये भी आपका वही होगा, सेम होगा, ये, ये और ये बराबर हैं, बिल्कुल इक्वल है। तो lateral displacement आ गया है और हम स्क्रीन से हटे इसलिए हैं कि हमारे बच्चे इसका स्क्रीनशॉट ले लें। तो ये हमारा lateral displacement था। कंडीशन, अब हमें इस lateral displacement में कुछ कंडीशन की बात करनी पड़ेगी और कंडीशन क्या-क्या है वो हम यहाँ पे देखते हैं। कंडीशन ऑफ lateral displacement, यानी ओ एल आपका क्या था, ओ ए था आपका lateral displacement. तो lateral displacement में आपको पहली कंडीशन है कि बोथ, बोथ की जगह आल भी लिख सकते हैं बच्चों हम, आल दो नहीं, यहां पे दो से भी ज्यादा होते हैं ना, तो भी, तो भी यही होता है। बोथ आल रिफ्रैक्टिंग सरफेस, यहां पे हम बात करेंगे refracting surface, surface are parallel to each other, parallel to each other, एक दूसरे से वो पैरेलल हों। पहली कंडीशन, बोथ सरफेस, बोथ है ये, ओ है O, both refracting surface are parallel to each other. और second, initial, initial and final, initial and final medium जो है वो कैसा होना चाहिए, मीडियम सेम होना चाहिए। इनिशियल और फाइनल मीडियम सेम होना चाहिए। बहुत से मीडियम हो सकते हैं परंतु फर्स्ट मीडियम और लास्ट मीडियम एक ही होना चाहिए, तो lateral displacement होता है। तो फिर वो होता है perpendicular distance between incident ray and emergent ray is called lateral displacement. एक बार और देख लीजिए, ये है lateral displacement, ये है lateral displacement. First medium air है, लास्ट मीडियम भी क्या है, एयर है। एयर से गई, बीच के कितने मीडियम से ट्रेवल कर ले, फिर एयर में आए और सबकी रिफ्रैक्टिंग सरफेस एक दूसरे से पैरेलल हों, तो शिफ्टिंग होती है, थोड़ा सा शिफ्ट होता है। यार एक एक्सपेरिमेंट कर लेना ना, ग्लास का एक स्लैब तो आपको मिल ही जाएगा, उसे आप अपने, उम, बुक के पेज पे रखना, तो पता लेटर जो है शिफ्ट हो जाएंगे थोड़े थोड़े। वही तो lateral displacement है, हटाओगे तो जहां दिख रहे हो जितने शिफ्ट हुए उन दोनों के बीच की डिस्टेंस ही तो lateral displacement, displacement, displacement. Yes, अब हम यहाँ पे एक और टॉपिक पढ़ने वाले हैं और वो टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब हमें बात करनी है Relative Refractive Index की। अब जो बात की जाएगी बच्चों वो बात है relative, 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 relative refractive index, refractive index. Yes, हम बात करेंगे Relative Refractive Index की। मतलब, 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 मतलब बहुत पूछते हो आप। मतलब दोनों मीडियम, जो पेयर ऑफ मीडियम है ना, उसमें एयर या वैक्यूम नहीं होना चाहिए। तो एक मीडियम के रिस्पेक्ट में दूसरे मीडियम की बात करते हैं। तो हम जरा यहाँ पे एक डायग्राम बना रहे हैं। ये हमारा मीडियम हो गया एक, ये हो गई एयर और ये हो गया वाटर। और बच्चों थर्ड मीडियम भी अपन यहाँ पे बना देते हैं और वो मीडियम है ग्लास। यहाँ से यहाँ तक ऐसे ऐसे कर दो तो अच्छा लगने लगेगा। ये वाला भी मिला देते हैं। ये मीडियम क्या हो गया, ग्लास, और नीचे फिर मीडियम आ गया एयर। देखो ना, सब रिफ्रैक्टिंग सरफेस एक दूसरे से पैरेलल है और एयर से चल के रेज एयर में ही आने वाली है। अब चलाएँगे ना, अब अपन उस रेज को चलाते हैं, उस रेज को चलाते हैं तो ये आई आपकी वो पहली रेज इंसिडेंट रे, और यहाँ पे नॉर्मल ड्रा कर लो। नॉर्मल का कलर तो हमेशा की तरह चेंज कर देना चाहिए, ये नॉर्मल है। और फिर आपकी एयर है ना, ये वाला एंगल तो आपका हो गया आई, तो ये जाना कहाँ चाहिए थी, जाना था ऐसे सीधी ऐसी, परंतु ये वैसी नहीं जाके यहाँ बेंड हो जाएगी। ये वाला एंगल हम बोल देते हैं बच्चों आर वन। पता है यहाँ पे फिर नॉर्मल ड्रा होगा और वो नॉर्मल देखिए आप जरा बड़ा नॉर्मल ही रहेगा। ये वाला एंगल कितना होगा, दो पैरेलल रेज यदि एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं तो ये दोनों एंगल इक्वल होते हैं। कितनी बार बता चुके हैं, बार बार एक ही बात हमें बतानी पड़ती रहती है। हाय। हम्म, तो ये वाला एंगल हो गया आर वन। चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़े तो पता है वाटर से ग्लास और डेंसर है, वाटर की ऑप्टिकल डेंसिटी ग्लास के रिस्पेक्ट में कम है, तो जब वाटर से ग्लास में जाएगी मतलब, मतलब, मतलब मोर डेंसर है और ज़्यादा डेंसर है, तो बेंड टूवर्ड नॉर्मल और नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाएगी। ये वाला एंगल अपन are to मान लें और यहाँ पे फिर हम वही नॉर्मल ड्रा कर लें, ये नॉर्मल हो गया। तो बच्चों नॉर्मली आप समझ जाओ ये वाला एंगल भी are to ही है।
और अब बाहर निकलेगी, एयर से चली थी, एयर से चली थी और एयर में ही वापस आई है। तो बच्चों ये वाला जो एंगल आएगा ना वो आई होगा, क्योंकि in this case angle of incidence is equal to the angle of emergence, क्योंकि एयर से चली एयर में ही आई। ये सब refracting surface are parallel to each other, all refracting surface are parallel to each other. इसका मतलब है angle of incidence is equal to angle of emergence. Yes, ये प्लेटफॉर्म की याद आई, दस बजकर दस मिनट पर चलने वाली गाड़ी अपने निर्धारित टाइम से, हाँ हाँ छोड़ो यार, इसकी बात करते हैं। यहाँ पे एयर टू वाटर, यहाँ पे वाटर टू ग्लास, फिर ग्लास टू एयर। अब जरा हम यहाँ पे पढ़ें, एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला आपको मिलने वाला है। हाँ, न्यूमेरिकल भी आते हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहले हम बात करते हैं एयर टू वाटर की। नंबर फर्स्ट आपका A mu W, air to water, angle of incidence I, angle of refraction R one लिख दिया है हमने। तो यहां पे क्या हो गया, sine I upon sine R one, equation number first. अब हम यहां की बात कर रहे हैं, यहां की बात कर रहे हैं, सरफेस भी दे दें, इसे ए बी बोल देते हैं, इसे सी डी बोल देते हैं, इसे ई एफ बोल देते हैं। अब हम काय की बात कर रहे हैं, ये सबसे पहली बात किसकी की थी, ये ए बी सरफेस की बात की थी। हाँ, अब हम सी डी सरफेस की बात कर रहे हैं। सी डी सरफेस पे क्या हो रहा है बच्चों, वो वाटर से ग्लास में जा रही है, वो जा रही है। तो सी डी सरफेस पे क्या हो जाएगा, W mu G, water to glass, यही तो निकालना है। ये तो एब्सोल्यूट है, ये है वो Relative Refractive Index, यस वही है। तो W mu G is equal to हो जाएगा साइन, यहाँ पे angle of incidence R one, angle of refraction R two, ये हो जाएगा sine R one upon sine R two, equation number second. ये हमारा दूसरा इक्वेशन था। एक हमने एयर टू वाटर किया, फिर दूसरा हमने वाटर टू ग्लास किया, और अब ई एफ सरफेस की बात कर ली जाए तो ई एफ सरफेस, और इसमें ग्लास टू एयर आ रही है, जी म्यू ए। देखो ना बच्चों, ग्लास से एयर में आ रही है ये वाली रेज। यहाँ पे अपन ऐसा भी साइन बना सकते हैं, बनाना चाहिए, रेज चल रही है ना उस डायरेक्शन में एरो बना देना चाहिए, ये अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है। तो G mu A, angle of incidence R two और angle of refraction I, emergence इसके ही बराबर होगा ना, तो ये हो जाएगा sine R two upon sine I.
इक्वेशन नंबर हो गया थर्ड। कुछ नहीं करना आपको, कुछ भी नहीं करना, इन तीनों इक्वेशन को आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए। इनका आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन इंटू टू इंटू थ्री, हमने एक दो तीन को आपस में भिड़ा दिया, इंटू कर दिया इन्हें, इंटू कर दिया तो क्या होने वाला देखो तो जरा, ये हो जाएगा A mu W into W mu G into G mu A is equal to, equal थोड़ा नीचे करके लिख ले रहे हैं बच्चों, तो ये हो जाएगा sine I sine I upon sine R one into sine R one upon sine R two into sine R two upon sine I. लो बच्चों ये देखिए जरा, आप जरा काटा पीटी करना पड़ेगा, मल्टीप्लीकेशन हो रहा है। तो देखिए आप साइन आई से तो ये साइन आई कैंसिल हो गई, साइन आर वन से साइन आर वन कैंसिल हो गया, साइन आर टू से साइन आर टू कैंसिल हो गया। लो इनका इंटू किया तो इक्वल टू तो वन ही बचा, जब सब कट पिट गए तो यहाँ पे इक्वल में वन बचेगा। तो पता है क्या हो गया यहाँ पे, A mu W into W mu G into G mu A is equal to one बचा। हमें तो ये निकालना था कलर, तो फिर अपन येलो ही ले लेते हैं। डब्ल्यू म्यू जी को इधर बचा रहने दो, दोनों को सामने पहुंचा दो, तो क्या हो जाएगा W mu G is equal to one upon A mu W into G mu A, G mu A. और बच्चों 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 आपको पता है one upon G mu A कितना होता है प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी से, one upon G mu A is equal to होता है ए म्यू जी। लो तो one upon G mu A की जगह क्या रख दें हम, ए म्यू जी रख दें, तो W mu G is equal to A mu G upon A mu W. ये दोनों एब्सोल्यूट Refractive Index है क्योंकि इनमें एक मीडियम एयर है, और ये Relative Refractive Index है क्योंकि दोनों मीडियम में से एक भी मीडियम एयर नहीं है। तो ये हमारा फार्मूला आ गया। और जो आपको याद रखने के लिए एक बात मुझे बतानी ही बतानी पड़ेगी और बतानी ही चाहिए, वो बात क्या है कि W mu G final medium absolute Refractive Index of final medium upon absolute Refractive Index of initial medium. Screenshot ले लो। अब मैं मिटाने वाला हूं इधर से क्योंकि कुछ बातें हमें और करनी है और वो बातें तो अच्छी बातें हैं।
अरे यार फिजिक्स में कोई सी भी बात बुरी होती है क्या? नहीं होती, सब बातें बहुत ही अच्छी बात होती हैं। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं और ये हमने ले लिया वाइट कलर। वाइट कलर में हमने देखा W mu G is equal to आया है A mu G upon A mu W. Final medium का एब्सोल्यूट और इनिशियल मीडियम का एब्सोल्यूट ही आया। इससे हम ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चों, W mu G is equal to mu G upon mu W. इसका मतलब यही होता है एब्सोल्यूट। तो refractive index of final medium R I of final, final medium, medium ऐसा upon R I of initial medium, initial medium. ये फार्मूला हो गया है यार बच्चों, ये काम का फार्मूला है। न्यूमेरिकल बहुत करने पड़ते हैं और इस फार्मूले से न्यूमेरिकल होते ही होते हैं। अब एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बताने वाला हूं मैं। तो क्या इससे पहले बात जो कर रहे थे वो इंपॉर्टेंट नहीं थी? नहीं जी, वो बात भी इंपॉर्टेंट तो थी। अब ये बात जो है वो और इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि यदि ए म्यू जी लेते हैं वन म्यू टू, तो आपको पता है ये क्या होता है, वी A upon वी जी होता है। Velocity in air, velocity in glass. A mu W लेते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वी A upon वी W हो जाएगा। अब बच्चों डब्ल्यू म्यू जी लेना है तो एक और फार्मूला आ रहा है आपका, पहला मीडियम वाला आपको डब्ल्यू म्यू जी की बात करना है तो आपको क्या बोलना पड़ेगा, वी W upon वी जी करना पड़ेगा ना, वी W upon वी जी करना पड़ेगा। मतलब ये है कि इनिशियल मीडियम की वेलोसिटी ये भी है यार, हर कुछ नहीं लिखना चाहिए, ये वी है, वी W upon वी जी। तो बच्चों एक फार्मूला हम पूरा लिख देते हैं तो आप समझ जाओ, और उस फार्मूले को हम बात करेंगे यहाँ पे। ये तो मिटाई दिया, इधर वाली चीज तो आपको लिख ही लेना चाहिए। और, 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 और देखिए आप, तो वन म्यू टू, वन और टू में से दोनों ही, दोनों ही किसी भी हालत में ईयर नहीं है, ना तो वन ईयर है ना टू ईयर है, टू ईयर वन ईयर नहीं है। यस, तो बता one mu two is equal to क्या होगा, ये हो जाएगा mu two upon mu one, यानी कि refractive, absolute refractive index of final medium upon absolute refractive index of initial medium. ये बात आपने समझी है। परंतु यदि वेलोसिटी की बात करेंगे तो वी one upon वी two होगा, वेलोसिटी की बात करेंगे तो v1 one upon we to होगा। इससे आप थोड़ा सा रिमार्क दे के समझ लीजिए, क्योंकि उल्टा कर देते हैं बच्चे, जहां पे mu two upon mu one है तो v two upon v one कर देते हैं, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है, ये बात गलत हो जाती है। तो ये हमने रिफ्रैक्शन के बारे में इतनी जानकारियां ली हैं और अब, अब हमें यहाँ पे बात करनी है कुछ न्यूमेरिकल्स की। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम करने वाले हैं बहुत से न्यूमेरिकल्स। तब तक के लिए।